Good morning friends, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज है 19 जुलाई और 19 जुलाई के सभी best top current affairs question के साथ हम आज का लेक्चर शुरू करेंगे। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं तो वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए किसी भी अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में। आप मुझे इंस्टा और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाएगा। टेलीग्राम पर आपको हमारे सभी लेक्चर्स के पीडीएफ फाइल अवेलेबल होंगे। ये हमारा official Telegram study with Neelam है, आप मुझे ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए करते हैं हम शुरू आज का लेक्चर। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस कब मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस 18 जुलाई को मनाया गया। क्यों मनाया जाता है ये दिवस? नेल्सन मंडेला जी, इन्होंने रंग भेद के खिलाफ दक्षिण अफ्रीका और पूरे विश्व में बहुत बड़ा आंदोलन चलाया और लोगों को जागरूक किया। रंग भेद क्या होता है? काले और गोरे का फर्क पहले ये बहुत ज़्यादा होता था, इसके खिलाफ इन्होंने एक लंबी लड़ाई लड़ी और ये बाद में दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति भी बने। इनका जन्म 18 जुलाई 1918 को हुआ, इसलिए यूनाइटेड नेशन के द्वारा 18 जुलाई को प्रतिवर्ष 2009 से नेशनल मंडेला दिवस मनाया जा रहा है। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। इन्हें दक्षिण अफ्रीका का, साउथ अफ्रीका का गांधी भी कहा जाता है। इन्हें 1990 में भारत सरकार के द्वारा भारत रत्न भी प्रदान किया गया था। ओके, और खान अब्दुल गफ्फार खान के बाद ये प्राइज पाने वाले ये दूसरे गैर भारतीय थे। ओके, तो ये सारे फैक्ट आप इनसे याद रखेंगे। बात कर लेते हैं अदर ऑप्शंस की। 12 जुलाई को हमने मनाया विश्व मलाला दिवस, अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस। 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या नियंत्रण दिवस, 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस। ओके, तो ये सारे भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में जारी वैश्विक विनिर्माण सूचकांक 2020 में भारत का कौन सा स्थान है? तो हमारे प्यारे देश भारत का स्थान है तीसरा। विनिर्माण का मतलब होता है जो बड़ी-बड़ी कंपनियां काम कर रही हैं, कपड़े, स्टील, जो भी कुछ बन रहा है, उसमें भारत का स्थान कौन सा है? इस सूचकांक में तीसरा स्थान है। इस सूचकांक को जारी करने का मतलब ये होता है कि बड़े-बड़े देशों की जो कंपनियां होती हैं वो कहाँ इन्वेस्टमेंट करें। जो देश अच्छी स्थिति पाता है वहाँ इन्वेस्टमेंट ज़्यादा आकर्षित होता है। तो बात आती है इसमें टोटल कितने देश शामिल थे? इसमें टोटल 48 देश शामिल थे और 48 में से तीसरे नंबर पर आया है भारत। तो प्रथम और द्वितीय स्थान पर कौन रहा? प्रथम पर रहा है चीन और दूसरे पर है अमेरिका, यूएसए, और तीसरे पर है हमारा प्यारा देश भारत। ओके फ्रेंड्स, तो ये सारे फैक्ट आप यहाँ से याद रखेंगे।
हाल ही में अफ्रीकी देश गैबॉन की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बन गई हैं? तो ये बन गई हैं ओसाउका रेपोडो, ओसाउका रेपोडो। ओके, ये अफ्रीकी देश है गैबॉन। यहाँ इनकी कैपिटल क्या है? गैबॉन की कैपिटल है लिब्रेविल्ले। क्या है? लिब्रेविल्ले इसकी कैपिटल है। और करेंसी क्या है? Saint African C F A franc, Saint African C F A franc. प्रधानमंत्री कौन है? तो प्रधानमंत्री बन गई हैं ओसोका रेपोडा। अदर ऑप्शंस को देख लेते हैं। सोफी विल्म, सोफी विल्म कहाँ की है? ये बेल्जियम की पहली महिला प्रधानमंत्री हैं, बेल्जियम की पहली महिला प्रधानमंत्री सोफी विल्म। सालबर्क जेबड़े ये कहाँ की हैं? तो ये हैं इथोपिया की पहली महिला राष्ट्रपति, इथोपिया की पहली महिला राष्ट्रपति। इथोपिया के ही डब्ल्यू एच ओ के जो अध्यक्ष है कौन है? टेड्रोस अधानोम, वो भी इथोपिया से ही संबंधित है, याद रखिएगा। कैटरीना सकेला रेपोलो ये कहाँ की हैं? ये प्रथम राष्ट्रपति हैं ग्रीस की, ग्रीस की प्रथम महिला राष्ट्रपति हैं कैटरीना सकेला रोपेलो। ओके, तो ये सारे ऑप्शन आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य ने वेस्ट टू एनर्जी पहल के तहत कचरे से बिजली बनाने की योजना बनाई है? तो ये योजना बनाई गई है उत्तराखंड सरकार के द्वारा। उत्तराखंड का जो पहाड़ी क्षेत्र है उसमें प्रतिदिन 9000 टन कचरा निकलता है और इस कचरे से लगभग 5 से 6 मेगावाट बिजली बनाने का दावा वहां के स्थानीय प्रशासन के द्वारा किया गया है। ओके, देखिए मैंने आपको थोड़े दिन पहले ही बताया था कि छत्तीसगढ़ में वेस्ट टू एनर्जी प्लांट बनाया गया है जिसकी प्रतिदिन क्षमता 500 टन कचरे को किसमें बदलना होगी? बहुत देशों में, जैसे खाद में, खाद में बदलना, जो पेड़ पौधों के लिए खाद दी जाती है उसके में बदलना, ठीक है। और सीमेंट उत्पादन जो होता है उनके लिए इसमें से कुछ वेस्ट मटेरियल निकलेगा। और थर्ड चीज़ थी इससे 6 मेगावाट बिजली का उत्पादन होगा। तो ये छत्तीसगढ़ में प्लांट स्थापित हो गया है जिसमें प्रतिदिन 500 टन कचरे को ये उपयोगी कार्यों के लिए बदलेगा। ओके, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? उत्तराखंड। बात कर लेते हैं उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड के सीएम कौन है? तो यहाँ के सीएम है त्रिवेंद्र सिंह रावत, सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत। गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य। कैपिटल दो हैं इसकी, समर कैपिटल है देहरादून, सॉरी विंटर कैपिटल है इसकी देहरादून, और समर कैपिटल हाल ही में बनी है क्या? समर कैपिटल बनी है गैरसैंण, गैरसैंण। ओके, तो ये सारे फैक्ट आपको उत्तराखंड से याद रखना है। मैंने आपको बताया था कुछ दिनों पहले ही, उत्तराखंड देश का पहला ऐसा राज्य बना है जिसने लीज पर कृषि भूमि को देना प्रारंभ किया है। जो भूमिहीन किसान है वो सरकार से लीज पर कृषि भूमि ले सकते हैं और उस पर कृषि कार्य कर सकते हैं। उत्तराखंड हाईकोर्ट के सीजे कौन है? चीफ जस्टिस, तो ये है रमेश रंगनाथन, रमेश रंगनाथन यहाँ के सीजे हैं। ओके फ्रेंड्स, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
हाल ही में आईओसी ने 2022 डकार युवा ओलंपिकों को कब तक के लिए स्थगित कर दिया है? तो ये स्थगित कर दिए गए हैं 2026 तक। 2022 में होने थे और इनको आगे बढ़ा दिया गया है। कब होंगे ये? अफ्रीका में आयोजित किए जाएँगे ये। अब 2026 में इनका आयोजन किया जाएगा। ओके, तो ये आपको याद रखना है। बात कर लेते हैं आईओसी की, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी। इसकी स्थापना कब हुई थी? 23 जून उन्नीस अठारह सौ चौरानवे। अभी हमने 23 जून को ओलंपिक दिवस भी मनाया था, आप लोगों को अगर याद हो तो। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? हेडक्वार्टर इसका है लोजान स्विट्जरलैंड, लोजान स्विट्जरलैंड में। वर्तमान में आईओसी के अध्यक्ष कौन है? थॉमस बक हैं इसके अध्यक्ष। थॉमस बक आईओसी के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। ओके, ये सारे फैक्ट आप यहाँ से याद रखेंगे। समर और विंटर ओलंपिक जो होने वाले हैं, देखिए जो टोक्यो में होने वाले थे वो समर ओलंपिक थे कब? 2020 में, लेकिन अब इनका आयोजन कब होगा? 2021 में। अगले समर ओलंपिक 2024 में कहाँ होंगे? तो ये होंगे पेरिस में। कहाँ होंगे? पेरिस में। ओके, विंटर ओलंपिक की बात कर लेते हैं तो ये 2022 में कहाँ होंगे? चीन के बीजिंग में, चीन के बीजिंग में 2022 में। और 2026 में कहाँ होंगे नेक्स्ट विंटर ओलंपिक? तो ये होंगे इटली के मिलान में, इटली के मिलान में। ओके फ्रेंड्स, तो ये आगामी खेल प्रतियोगिताएँ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होती है, तो इन्हें आप याद करते हुए चलिए। चलिए नेक्स्ट, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी ने संन्यास लेने की घोषणा की है। देखिए यहाँ पर आप लोग ये पूर्व का ना समझे, ये अभी एक्टिव नहीं थे, खेल नहीं रहे थे। जैसे धोनी है हमारे यहाँ पर, वो भी अभी खेल नहीं रहे हैं, लेकिन उन्होंने संन्यास की घोषणा नहीं की है। सेम कंडीशन इनकी भी थी। ओके, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के किस पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी ने संन्यास लेने की घोषणा की है? तो ये की है माइल जेनेडिक ने। माइल जेनेडिक ने ये इनको, इनसे रिलेटेड ये क्वेश्चन आएगा कि ये किस देश से संबंधित है, ऑस्ट्रेलिया से, किस खेल से संबंधित है, तो फुटबॉल से। तो आपको इनके बारे में याद रखना है। ये ऑस्ट्रेलियाई फुटबॉल टीम के कप्तान भी रह चुके हैं, इसलिए ये इम्पॉर्टेंट है। बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है कैनबरा। पीएम कौन है? पीएम है स्कॉट मॉरिसन। करेंसी क्या है? तो करेंसी है यहाँ की डॉलर। भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य एक एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है ऑसिनडेक्स। कौन सी होती है? ऑसिनडेक्स। ओके, तो ये आप यहाँ से फैक्ट याद रखेंगे। नेक्स्ट, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के अनुसार किस देश ने बहुआयामी गरीबी में सर्वाधिक कमी दर्ज की है? तो ये है हमारा प्यारा देश भारत। देखिए भाई, आपको अगर आपने मेरा ten M C Q, ten minute ten M C Qs अगर आप देखते होंगे तो मैंने उसमें भी आप लोगों को ये चीज़ें बताई थी। यहाँ पर भी इस चीज़ को मैंने रखा है क्योंकि ये question exam point of view से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। संयुक्त राष्ट्र संघ और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के गरीबी मानव विकास के बहुआयामी जो हाल ही में एक इंडेक्स जारी किया गया है, इस इंडेक्स में जो देश हैं जिन्होंने अपने S D G gold, sustainable development goal के तहत क्या किया है, गरीबी में कमी लाई है। अब बहुआयामी गरीबी क्या होती है, देखिए यहाँ पर जो बहुआयामी गरीबी है इसको धन शोधन सूचकांक, धन शोधन सूचकांक के तहत दर्शाया गया है। ये धन शोधन सूचकांक 2020, इसमें भारत ने जो प्रगति की है उसके अनुसार 73.3 करोड़ लोगों को भारत ने 10 वर्षों में 2005-6 से 2015-16 के मध्य क्या किया है, गरीबी से बाहर निकाला है। कितने करोड़ लोगों को? 73.3 करोड़ लोगों को। अब बहुआयामी गरीबी टर्म क्या होती है, देखिए सबके पास घर है लेकिन उस घर का जो फर्श है वो किस तरीके का है आप लोग जानते हैं, कहीं कच्चा है, घर है लेकिन फर्श कच्चा है, तो उसके हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनकी स्थिति क्या होगी। अब एजुकेशन का सिस्टम है, एजुकेशन प्राप्त कर रहे हैं लेकिन किसी ने आठवीं तक पढ़ा, किसी ने नौवीं तक, किसी ने पाँचवीं तक। ओके, खा, खाना प्राप्त हो रहा है, भोजन की प्राप्ति हो रही है लेकिन उसमें पोषण की कमी है। स्वास्थ्य सुविधाएं प्राप्त हो रही हैं लेकिन उनको उस स्वास्थ्य का वो स्तर प्राप्त नहीं हो पा रहा है जिससे उनको बीमारियों से मुक्ति मिल सके। तो इस तरीके से जो हमारी बहुआयामी जो ज़रूरतें होती हैं, बेसिक ज़रूरतें, वो तो पूरी हो रही हैं लेकिन वो भी क्या है, गुणवत्तापूर्ण नहीं है। तो इसे क्या कहेंगे, बहुआयामी गरीबी। तो इसमें भारत ने क्या करी है, प्रगति हासिल करी है। तो ये फैक्ट आप यहाँ से याद रखेंगे। ओके फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं यहाँ पर हम न्यूयॉर्क संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी, 24 अक्टूबर 1945 को। इसलिए हम प्रतिवर्ष 24 अक्टूबर को क्या मनाते हैं, विश्व संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाते हैं। कब? 24 अक्टूबर को। दो दिवस और मनाते हैं हम। हम यहाँ से मनाते हैं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा दिवस और विश्व पोलियो दिवस। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा दिवस और विश्व पोलियो दिवस ये भी कब मनाते हैं? 24 अक्टूबर को ही मनाते हैं। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? हेडक्वार्टर इसका है न्यूयॉर्क में। और न्यूयॉर्क हाल ही में जारी न्यू वर्ल्ड रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे धनी शहर भी है, ये भी आपको याद रखना है। वर्तमान में यूएनओ में कितने सदस्य हैं? 193। और 193वां देश कौन सा बना है इसका? दक्षिण सूडान बना है। कौन बना है? दक्षिण सूडान। वर्तमान में इसके महानिदेशक कौन है यूएनओ के? तो ये है एंटोनियो गुतारेस। कौन है? एंटोनियो गुतारेस। ये किस देश से हैं? ये है पुर्तगाल से। कहाँ से हैं? पुर्तगाल से। ओके फ्रेंड्स, तो ये सारे फैक्ट आपको यूएनओ से याद रखने हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
हाल ही में चौंतीसवां ला लीगा खिताब किसने जीता है? ला लीगा खिताब का संबंध किस खेल से है? पहली बात तो ये आपको याद होना चाहिए, तो ये फुटबॉल से है। किससे है? फुटबॉल से। किस देश का है? तो ये स्पेन का है। किस देश का है ये खिताब, ला लीगा खिताब क्लब? तो ये है स्पेन का। इसे किसने जीत लिया है? तो इसे जीत लिया है रियल मैड्रिड ने। किसने जीत लिया इसे? रियल मैड्रिड ने इसे जीत लिया है। ओके, ये आपको ध्यान में रखना है, राइट आंसर। अब बात कर लेते हैं हम इस पे ला लीगा क्लब की। तो ये स्पेन का क्लब है। स्पेन की कैपिटल क्या है? मैड्रिड है। पीएम कौन है? पेड्रो सांचे हैं। पीएम कौन है? पेड्रो सांचे। करेंसी क्या है? यूरो। करेंसी क्या है? यूरो। और आपको बताया भी था ला लीगा जो फुटबॉल क्लब है इसके ब्रांड एम्बेसडर किन्हें बनाया गया था? रोहित शर्मा को। किसको? रोहित शर्मा को। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किसने तमांग जनजाति, तमांग्स जनजाति पर लिखी पुस्तक का विमोचन किया है? तो ये किया है अरुणाचल प्रदेश के सीएम पेमा खांडू ने। किसने किया है? अरुणाचल प्रदेश के पीएम पेमा खांडू ने इसका विमोचन किया। ये जो जनजाति है इन पर विलुप्त होने का कगार है और इनकी भाषा पर भी। वर्ष 2016 में इन पर एक सर्वे किया गया था। उस सर्वे के अनुसार इस जनजाति के मात्र दो सौ तिरपन लोग ही शेष रह गए हैं। इससे इन लोगों की भाषा और संस्कृति पर विलुप्ति होने का खतरा मंडरा रहा है। ये अरुणाचल प्रदेश के कोकिंग गांव में रहते हैं। ओके, तो ये सारे फैक्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं जो 4 अक्टूबर को होने वाला है, तो इस तरीके के क्वेश्चनों पर आपको फोकस करना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में IT company HCL Hindustan computer limited technology के नए अध्यक्ष किन्हें बनाया गया है? तो ये बन गई है रोशनी नादर मल्होत्रा। कौन बन गई है? रोशनी नादर मल्होत्रा इसकी नई चेयरपर्सन बन गई हैं। I I F L, I I F L Hurun India list के अनुसार रोशनी नादर वर्ष 2019 में भारत की सबसे अमीर महिला हैं, है ना। सबसे अमीर महिलाओं की लिस्ट में नंबर वन है और देश की सबसे अमीर महिला कौन है? तो यही है रोशनी नादर। बात कर लेते हैं एच सी एल कंपनी की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1976 में। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नोएडा में। हेडक्वार्टर नोएडा में। और इसके वर्तमान में सी ई ओ कौन है? तो ये हैं सी विजय कुमार। सी विजय कुमार इसके क्या है? सी ई ओ। तो ये सारे फैक्ट आप इस क्वेश्चन से याद रखेंगे। अब हम चलते हैं पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन की तरफ। हाल ही में भारत के छाछठवें ग्रैंड मास्टर तमिलनाडु के कौन बन गए? जी आकाश बन गए। इंपॉर्टेंट नाम है।
क्रमशः पैंसठवें और छाछठवें ग्रैंड मास्टर कौन है? तो चौसठवें हैं पृथ्वी गुप्ता नागपुर और पैंसठवें हैं रौनक साधवानी दिल्ली। तो ये तीनों को ही आपको याद रखना है और इन सबसे इंपॉर्टेंट है ग्रैंड मास्टर। पहले ग्रैंड मास्टर कौन थे? तो ये विश्वनाथ आनंद थे। ग्रैंड मास्टर का खिताब आप लोग सभी को पता होगा, ये शतरंज में दिया जाता है। ग्लोबल डिप्लोमेसी इंडेक्स 2020 में शीर्ष पर कौन सा देश रहा? चाइना। और भारत का स्थान कौन सा रहा इसमें? बारहवां। इस ग्लोबल डिप्लोमेसी इंडेक्स की क्या है था भाई? इसमें ये था डिप्लोमेसी इंडेक्स में किस देश के किसी दूसरे देशों में कितने राजनीतिक कार्यालय स्थापित हैं, है ना, एम्बेसी कितनी है, उसके आधार पर। तो चाइना इसमें शीर्ष रहा था, भारत का स्थान विश्व में बारहवां रहा था। एशिया का सर्वाधिक टिन उत्पादन किस देश में होता है? चीन में होता है। एशिया की सबसे लंबी नदी ये चीन में ही है, कौन सी? यांगची नदी। ठीक है, विश्व की तीसरी बड़ी नदी और एशिया की सबसे लंबी नदी। विश्व की दो अन्य नदियों में कौन सी है? पहली है नील नदी, दूसरी है आपकी अमेज़न नदी और तीसरी कौन सी है? यांगची नदी। तो ये एशिया की पहली है। एप स्टार सिक्स डी यह चीन का दूरसंचार उपग्रह है जिसे हाल ही में सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया। फिनलैंड की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? सना मरीन बनी है। साई इंग वेन ये ताइवान की पहली महिला राष्ट्रपति हैं और हाल ही में दोबारा चुन ली गई हैं, इसलिए इस क्वेश्चन को यहाँ शामिल किया गया है। उत्तराखंड के हल्द्वानी में उत्तराखंड का सबसे बड़ा जैव विविधता पार्क स्थापित किया जा रहा है। स्पोर्ट्स अड्डा के ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में किन्हें बनाया गया? ऑस्ट्रेलिया के तेज तेज गेंदबाज ब्रेट ली को बनाया। ये स्पोर्ट्स अड्डा क्या है? ये ऑनलाइन न्यूज प्लेटफॉर्म है। हाल ही में साइबर हर वर्चुअल जागरूकता कार्यक्रम किसके द्वारा शुरू किया गया? तेलंगाना पुलिस के द्वारा। कल ही मैंने आपको बताया था आंध्र प्रदेश पुलिस के द्वारा भी कौन सा ऑपरेशन शुरू किया गया है? ऑपरेशन मुस्कान। तो आप ये याद रखिएगा। तेलंगाना की कैपिटल हैदराबाद, सीएम कौन है? चंद्रशेखर राव। गवर्नर कौन है? तो ये है डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन। ओके, तो ये सारे फैक्ट आप तेलंगाना से याद रखेंगे। हमने 2 जून को क्या मनाया था? तेलंगाना का स्थापना दिवस। कब बना था ये? 2 जून 2014 को। टी विश्व का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर ये कहाँ पर है? तो ये तेलंगाना राज्य में ही, तेलंगाना के हैदराबाद राज्य में स्थापित है। इसमें एक लाख लोगों के बैठने की व्यवस्था है। सॉरी फ्रेंड्स, जो नॉइज प्रॉब्लम हो रही है उसके लिए sorry. T S weather application मौसम संबंधी जानकारी के लिए तेलंगाना सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। आईआईटी मद्रास ने हाल ही में, ये आईएमपी क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, पोर्टेबल मेडिकेप बनाया है। पोर्टेबल अस्पताल है, उसका नाम क्या है? मेडिकेप को बनाया है। किसने? आईआईटी मद्रास ने। तो यहाँ आईआईटी मद्रास से जुड़ा हुआ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। विश्व का पहला प्रोग्रामिंग एवं डाटा साइंस में ऑनलाइन डिग्री प्रोग्राम किसने प्रारंभ किया? आईआईटी मद्रास ने। और एचआरडी मिनिस्ट्री के द्वारा जो ओवरऑल रैंकिंग जारी की गई थी देश के इंस्टीट्यूशंस की, उस ओवरऑल लिस्ट में टॉपर कौन रही थी? तो आईआईटी मद्रास ही उसमें टॉपर रही थी। आईआईटी दिल्ली ने सबसे सस्ती corona virus diagnostic kit corona sure बनाई है, जिसकी कीमत कितनी है? मात्र छः सौ पचास रुपये। कोपल 19 एप्लीकेशन प्राकृतिक डैशबोर्ड कोविड 19 की भविष्यवाणी के लिए आईआईटी दिल्ली द्वारा बनाया गया था। आईआईटी कानपुर ने शुद्ध डिवाइस बनाई थी। किसके लिए थी ये? सैनिटाइजिंग डिवाइस थी कौन सी? शुद्ध। आपको याद रखना किसने बनाई, तो आईआईटी कानपुर के द्वारा बनाई गई थी। जुलाई की जी यहाँ पर डे है, जुलाई के डे कंप्लीट कर लेते हैं हम वन मोर टाइम। फर्स्ट जुलाई को नेशनल डॉक्टर डे, थीम क्या थी? Lessen the mortality of COVID nineteen. एक जुलाई को ही राष्ट्रीय डाक दिवस मनाया हमने, डाक कर्मचारी दिवस। एक जुलाई को ही राष्ट्रीय चार्टर्ड अकाउंटेंट दिवस। दो जुलाई को वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे। तीन जुलाई को इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव, इसकी थीम क्या थी? कॉप्स फॉर क्लाइमेट एक्शन। चार जुलाई को धर्म चक्र दिवस, ये सारनाथ में है। ओके, सात जुलाई को विश्व चॉकलेट दिवस और ग्यारह जुलाई को हमने मनाया विश्व जनसंख्या दिवस। थीम क्या थी इसकी? Putting the safe the brake on COVID nineteen, safeguard the health and right of women and girl. पंद्रह जुलाई को हमने मनाया विश्व युवा कौशल दिवस। विश्व युवा कौशल दिवस थीम क्या थी? स्किल्स फॉर रिजिलियंट यूथ। सत्रह जुलाई को मनाया जाता है न्याय के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस, न्याय के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। और 18 जुलाई को मनाया हमने अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस। सो फ्रेंड्स, ये था वीडियो का एंड। आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and thanks for watching this video.